Welcome to my channel all world tasty food. Tasty food में आज हम बना रहे हैं हरी मटर और प्याज की पकौड़ी। हरी मटर का सीज़न आ जाए और हम अगर कुछ ना बनाएं ऐसा हो ही नहीं सकता। इस मौसम में तो पकौड़ियाँ बहुत मज़ा आती हैं। चलते हैं हम पहले चटनी बनाते हैं। मैंने लिया है एक इंच अदरक, चार हरी मिर्च और इसके साथ बहुत ही ज़रूरी चीज़ है जीरा। एक चम्मच जीरा लिया है और एक चम्मच भुंजा हुआ जीरे का पाउडर लिया है और लिया है पुदीने का पाउडर, ये सूखा पुदीना है और ढेर सारा हरी धनिया के पत्ते लिया है। और इसके साथ ही हम डालेंगे एक टमाटर, लाल लाल टमाटर डालेंगे, चटनी बहुत अच्छी बनेगी। इसे हम बारीक पीस लेंगे। ये देखिए हमारा तैयार हो गया। अब इसमें हम डालेंगे थोड़ा सा नमक। आप चाहे तो एक बार इसे फिर से ग्राइंड कर सकते हैं। हमारा अच्छे से मिक्स हो गया। नमक भी मैंने इसे डबल से पीस दिया था। बहुत ही बारीक चटनी हमारी रेडी हो गई। फिर हमने लिया तीन प्याज और अब लेंगे एक ग्राइंडर। में डालेंगे छः हरी मिर्च, ढेर सारी धनिया के पत्ते डालेंगे, हरी धनिया के डेढ़ कटोरी हरी मटर मैंने लिया है, डेढ़ कटोरी हम हरी मटर डाल देंगे। अगर आप ज़्यादा बना रहे हैं तो थोड़ा बढ़ा दीजिए और कम बना रहे हैं तो थोड़ा कम कर दीजिए। इसे अच्छे से अब हम चॉप करेंगे, ज़्यादा नहीं करेंगे बारीक, बस मोटा मोटा सा करेंगे ताकि ये अच्छे से दरदरा हो जाए। जब ये दरदरा हो जाएगा तो इसकी पकौड़ियाँ बहुत अच्छी बनेगी। मैं आपको दिखाती हूँ चम्मच से कितने अच्छे से ये दरदरा हो गया है। ये बहुत अच्छे से अब दरदरा हो गया। अब जल्दी से आप मुझे सब्सक्राइब कर लीजिए और लाइक भी करिए और कमेंट में बताइए कि कैसी लगी आपको ये पकौड़ी। इसे एक बाउल में मैंने निकाल लिया। अब कटी हुई प्याज डाल दिया, बारीक बारीक मैंने काट लिया था अपने तीनों प्याजों को। अब इसमें अच्छे से मिक्स करेंगे। पहले हम डालेंगे एक चम्मच हल्दी पाउडर डालेंगे और डालेंगे इसमें बहुत ही ज़रूरी चीज़ चावल का आटा दो चम्मच। इसके बाद हम इसमें बेसन डालेंगे, तीन से चार चम्मच हम इसमें बेसन को डालेंगे और अच्छे से अब इसे हाथों से मिक्स करेंगे। दबा दबा के इसको बनाएंगे ताकि हमारा जो पानी है इसके अंदर अच्छे से सोख हो जाए। और थोड़ा सा और पानी डालेंगे ताकि हमारा बेसन गाढ़ा हो जाए, क्योंकि अंदर का पानी जब अच्छे से सोख हो जाएगा फिर हम डालेंगे पानी तो बहुत अच्छे से हमारी पकौड़ी तैयार हो जाएंगे। लास्ट में हम इसमें डालेंगे नमक। पहले हमें नमक ऐड नहीं करना है, नहीं तो ये पानी छोड़ देगा। लास्ट में डालेंगे नमक और उसके बाद डालेंगे टेस्ट के अकॉर्डिंग पीसी हुई लाल मिर्च। अब हमारा तेल बहुत ही अच्छे से गर्म हो चुका है। मैंने पहले ही रख दिया था तेल गर्म होने के लिए। अब एक एक करके हम हाथों से इसे पकौड़ियों की जैसा डालेंगे। अब धीरे धीरे डालिएगा, जल्दी जल्दी नहीं, नहीं तो आप जल जाएंगे। चाय भी रख दीजिए एक साइड बनने के लिए, क्योंकि बहुत जल्दी फ्राई हो जाती है। आप इसे फ्राई करके खाएंगे तो सारी पकौड़ियाँ भूल जाएंगे, क्योंकि ये इतनी टेस्टी होती है। हरी मटर के सीजन है और अगर ये हम ना बनाएं ऐसा हो ही नहीं सकता। ये बहुत जल्दी गोल्डन हो जाएगी और अंदर तक बहुत ही अच्छे से कुक हो जाएगी और इतनी क्रिस्पी होएगी कि मैं आपको क्या बताऊं। कभी भी आप पकौड़ी बनाइए तो उसमें चावल का आटा ज़रूर डालिए। मेरी तो चाय भी रेडी हो गई है, मेरी पकौड़ियाँ भी साथ साथ रेडी हो गई और बहुत ही स्पेशल चटनी तो मैंने आपको बता ही दी है। ये हो गया हमारा रेडी। इसी तरह हम सारा फ्राई कर लेंगे और जल्दी से हम अपने घर में सर्व करेंगे। और आप तुरंत जल्दी से मुझे कमेंट करके बताइए कि आपको ये पकौड़ी कैसी लगी। मुझे तो ये बहुत पसंद है। आप एक बार खाएंगे तो आपकी भी फेवरेट हो जाएगी। अब मैं सर्व कर रही हूँ, देखकर ये कितना टेस्टी लग रहा है। आप भी खाइए और इन्जॉय करिए अपनी फैमिली के साथ। Okay, bye bye.